हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम आप लोगों के लिए class eight math unit test solve करवाने वाले हैं। तो ये वीडियो ज़रा ध्यान से देखिएगा ताकि आप स्कूल में 25 में से 25 इजीली मार्क्स आप स्टूडेंट ला सको। चलिए क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट स्टार्ट करेंगे, जिससे आप इजीली इसे सॉल्व कर सको। ठीक है, चलिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट आपको दिया गया था यहाँ पे x plus three is equal to five, then find the value of x. Okay बच्चों, यहाँ पे आपको जो क्वेश्चन दिया गया है जिसमें आपको x की वैल्यू क्या करनी है, फाइंड करनी है। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ x plus three is equal to five, यहाँ पे देखिए x जो है ना उसकी वैल्यू फाइंड करनी है, तो उसको हम पहले अलग सेपरेट लिखेंगे, ठीक है। और इज इक्वल टू, आप यहाँ पे देखिए फाइव जो आपका है इज इक्वल टू आफ्टर है, तो इसे राइट कर लिया। देन ये थ्री जो है ये प्लस का है, तो इसको ट्रांसपोर्ट किया तो बच्चों किसका हो गया, माइनस का हो गया। तो देखिए x is equal to five minus three, तो फाइव में से थ्री जाएगा तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास, टू आ जाएगी। ओके, क्लियर हो गया। उसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर टू आपका दिया गया है। टू के अंदर आप देखोगे बच्चों क्या दिया गया है, देखिए टू जो क्वेश्चन नंबर है जिसमें आपको लिखा है कि minus eight upon five plus x is equal to two upon five, then the value of x. यहाँ पर भी आपको बच्चों x की जो वैल्यू है वो क्या करनी है, फाइंड करनी है। चलिए, तो मैंने आपको कहा बच्चों कि जिसकी वैल्यू फाइंड करनी है उसको तो हम साइड में ही लिखते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ minus eight upon five plus x is equal to two upon five. तो यहाँ पे देखिए x की जो वैल्यू है प्लस में है, तो इसको मैंने अलग ही रखा, मीन्स उसको उसमें ट्रांसपोर्ट नहीं किया है। अभी देखिए जिसको हम ट्रांसपोज करते हैं बच्चों उसके साइन बदलती है। तो देखिए इसको मैंने ट्रांसपोज नहीं किया, टू अपॉन फाइव को मैंने ट्रांसपोर्ट नहीं किया बिकॉज वो अपने प्लेस पे सही है। यहाँ पे देखिए एट अपॉन फाइव माइनस का है, तो इसको ट्रांसपोर्ट करके मैं किस में ले गया बच्चों, प्लस में, ठीक है, क्योंकि माइनस का अपोजिट प्लस होता है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो बच्चों फाइव एंड फाइव मीन्स जो डिनोमीटर्स हैं आप लोगों के वो कैसे सेम दिए हैं, तो उसे हम वन टाइम्स लिख देंगे बच्चों। और ऊपर देखिए टू प्लस एट तो आपका कितना हो गया, टेन हो गया। So x is equal to ten upon five हो गया। आपको पता होगा कि फाइव के टेबल में टेन आपका आता है बच्चों टू टाइम्स में, तो x की जो वैल्यू होगी वो आपकी कितनी आ जाएगी बच्चों, टू आ जाएगी। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री आपको दिया गया है one upon two is equal to y upon ten. बच्चों आप लोगों को भी पता होगा कि कभी भी इक्वेशन से जो भी सम होते हैं, जैसे कि अगर मल्टीप्लाई के फॉर्म में दिया हो, ठीक है, किसके फॉर्म में दिया हो बेटा, मल्टीप्लाई के फॉर्म में दिया हो तो वो जाता है डिवाइड के फॉर्म में। अगर डिवाइड के फॉर्म में दिया हो तो वो जाता है मल्टीप्लाई के फॉर्म में। तो यहाँ पे देखिए टेन जो है आपका डिवाइड के फॉर्म में दिया है, ठीक है, डिवाइड के फॉर्म में दिया है तो किसको हम कन्वर्ट करेंगे, मल्टीप्लाई के फॉर्म में। मीन्स टेन को हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, वन अपॉइंट टू से। तो देखिए y is equal to इससे हमने मल्टीप्लाई कर दिया one point two multiply ten. तो देखिए वन पॉइंट टू को हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो y की जो वैल्यू होगी बच्चों वो आपकी कितनी आ जाएगी, ट्वेल्व आ जाएगी। तो इस प्रकार से question number one two three आप लोगों ने सॉल्व कर लिए हैं बच्चों। वीडियो को लाइक ज़रूर करते रहिएगा क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर हम टू देखेंगे बच्चों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू आपको दिया गया है यहाँ पे। चलिए देखिए क्वेश्चन में दिया गया है three x minus five is equal to three plus x. Clear बच्चों? अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले three x minus five is equal to three plus x. अब देखिए यहाँ पे जो एक्स है और यहाँ पर भी एक्स है, तो एक्स एक्स को मीन्स जो आपकी वैल्यू है, वेरिएबल जो होता है उसको साइड में कर लीजिए, नंबर जो है उसको साथ में कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पर जो एक्स था वो प्लस का था, तो उसको मैं उस साइड ले गया बच्चों, तो किसका हो गया माइनस का। क्लियर? एंड then ये भी थ्री, ये तो आपकी जगह पे रहेगा बच्चों। और यहाँ पर आप फाइव देखिए माइनस का है, तो इसको ट्रांसपोर्ट करके मैं किसमें ले गया बच्चों, प्लस में ले गया। तो देखिए थ्री एक्स में से एक्स गया तो आपका आया two x, three plus five आपका बच्चों हो गया eight, then x is equal to हो जाएगा एट अपॉन टू। अब टू के टेबल में आपको पता है बच्चों जो एट आता है वो कितने टाइम्स में आता है, फोर टाइम्स में आता है। सो एक्स की वैल्यू जो आपकी होगी वो कितनी आ जाएगी बच्चों, फोर आ जाएगी। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे। यहाँ पे आप लोगों को क्वेश्चन नंबर टू दिया गया है। देखिए लिखा हुआ है x upon two plus five upon nine is equal to two x upon three. तो देखिए मैंने आपको कहा ना बच्चों कि आपको वेरिएबल जो होता है उसको साथ में कर लेना है, डिजिट को साथ में कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए जो आपको क्वेश्चन दिया था, यहाँ पे देखिए five upon nine, five upon nine हो गया। अब यहाँ पे देखिए two x upon three already variable ही है, ठीक है। यहाँ पे जो वेरिएबल है एक्स अपॉन टू उसको मैं इस साइड ले गया बच्चों ट्रांसपोर्ट करके, तो ये प्लस का था तो ये किसका हो गया माइनस का। देखिए तो फाइव अपॉन नाइन, बट यहाँ पे आप देखोगे बच्चों कि जो आपका डिनोमीटर्स हैं वो सेम नहीं दिया है, तो हम क्या करेंगे थ्री एंड टू का, ठीक है बच्चों, थ्री एंड टू का हम क्या लेंगे एलसीएम लेंगे। तो पता है आपको एलसीएम हम लेंगे तो कितना आएगा बच्चों, सिक्स इसका एलसीएम आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसको सिक्स करने के लिए थ्री को मैं टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, तो ऊपर भी मैंने टू से मल्टीप्लाई किया। अब टू को सिक्स से बनाने के लिए मैं थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा, तो ऊपर भी मैं किससे कर दूंगा बच्चों, थ्री से कर दूंगा। तो इस प्रकार से आप इसे डिनोमीटर से आप न्यूमीटर दोनों सेम कर सकते हो। तो देखिए फाइव अपॉन नाइन, देखो टू एक्स को टू से किया तो फोर एक्स, थ्री एक्स को थ्री को एक्स से किया तो थ्री एक्स, और थ्री टू जा सिक्स। तो देखिए four x minus three x तो आपका एक्स हो गया अपॉन में सिक्स। अब देखिए ये आपकी जो इक्वेशन बनी, ठीक है, इससे हम क्या कर देंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, फाइव को सिक्स के करेंगे बच्चों तो आएगा थर्टी, एंड नाइन को एक्स से करेंगे तो आएगा नाइन एक्स। तो एक्स इज इक्वल टू आपका आएगा थर्टी अपॉन नाइन। थ्री के टेबल से आप कट करोगे तो देखिए थ्री के टेबल में नाइन आता है थ्री टाइम्स में और थर्टी आता है आपका टेन टाइम्स में। तो आप एक्स की वैल्यू लिख सकते हो यहाँ पे टेन अपॉन थ्री। आप चाहो तो इसे बेटा मिक्स नंबर में भी कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, आप लिख सकते हो थ्री थ्री जा नाइन एंड वन, तो ये भी इसका एक क्या होगा, आंसर हो जाएगा। क्लियर हुआ आप लोगों को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका। चलिए देखिए यहाँ पे देखिए क्वेश्चंस आपको लिखा हुआ है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन में। ठीक है, देखिए क्वेश्चंस में लिखा हुआ है बच्चों कि if A and B are integers, A and B दोनों क्या हैं, इंटीजर्स हैं, then which property is so A plus B is equal to B plus A. Means आपको ये बताना है कि कौन सी ऐसी प्रॉपर्टी है तो जिसमें ए प्लस बी मीन्स जैसे हम लिखे बेटा टू प्लस थ्री, ठीक है, या फिर थ्री प्लस टू, तो देखिए टू प्लस थ्री फाइव होता है एंड थ्री प्लस टू भी आपका क्या होता है, फाइव होता है। तो इस प्रकार की प्रॉपर्टी आपको कहाँ देखने को मिलेगी, तो हम लिखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन में एडिशन इज कॉम्यूटेटिव। क्या लिखेंगे बेटा, एडिशन इज कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर टू में क्या लिखा हुआ है कि यहाँ पर देखिए आपको जो क्वेश्चन दिया है बहुत ईजी है, लिखा एट अपॉन फाइव, उसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर जो होगा वन आएगा। तो देखिए एट अपॉन फाइव को हम अगर फाइव अपॉन एट से करते हो तो देखो जिससे एट से एट आपका कैंसिल हो जाएगा, फाइव से फाइव भी कैंसिल हो जाएगा। तो देखिए जो कैंसिल होगा, या फिर देखिए मैं इसको यहाँ पर भी समझा रहा हूँ आपको, देखिए एक बार, जैसे लिखा eight upon five, clear, multiply five upon eight, तो जैसे एट से एट कट गया वन टाइम में, ये भी कर सकते हो फाइव से फाइव कट गया वन टाइम में, और वन को मल्टीप्लाई हम वन से करेंगे तो आपका आंसर वैसे भी क्या आएगा बच्चों, वन आ जाएगा। क्लियर हो गया। चलिए लास्ट क्वेश्चन आप देख लीजिए, इसमें लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री का। देखिए लिखा क्या था इसमें बेटा, सॉरी क्वेश्चन रह गया आपका रीड करना। ठीक है, क्वेश्चन आपको लिखा हुआ है बच्चों, एक्सप्लेन करना है, कोई भी एग्जाम्पल देखे, जरूरी नहीं यही दो, कोई भी दे सकते हो कि property of group are not allowed subtraction of national number. तो ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी है जो अलाउ नहीं कर रही है। तो देखिए मैंने यहाँ पे क्वेश्चंस लिखा बच्चों कि five upon two minus seven upon two minus eight upon two, clear, ये मैंने क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है। अब इसे हम सॉल्व करेंगे तो देखिए फाइव अपॉन टू, यहाँ पे देखिए सेवन में से देखो यहाँ पे डिनोमीटर तो सेम ही है तो हम माइनस कर सकते हैं, तो सेवन में से एट जाएगा तो माइनस वन अपॉन टू, ठीक है। तो देखिए माइनस माइनस आपका क्या होता है बच्चों, देखिए पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं अच्छे से। माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, तो यहाँ मैंने लिख दिया प्लस। यहाँ पे भी आप देखिए डिनोमीटर्स दोनों के कैसे हैं, सेम है। तो देखिए five plus one upon two, तो यहाँ पे आपका आंसर आया थ्री। क्लियर। देखिए कहने का मीनिंग क्या है बच्चों कि पहले मैंने ये जो डिजिट लिए ना यही मुझे लेना है, बट मुझे क्या करना है, कभी इसके साथ रखना है इसको, कभी सेकंड के साथ रखना है। तो देखिए इसको मैंने फर्स्ट को सिंगल रखा था तो उसको फर्स्ट को मैंने सेकंड के साथ कर लिया और जो लास्ट है उसको मैंने अलग कर दिया इस बार, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लिखा five minus seven upon two, यहाँ पे एट अपॉन टू। तो देखिए फाइव में से सेवन गया तो माइनस टू अपॉन टू, माइनस एट अपॉन टू। यहाँ पर भी आप देखोगे तो डिनोमीटर्स आपके सेम है, तो हम क्या करेंगे, नीचे टू लिख देंगे, तो minus two and minus eight, तो माइनस का क्या हो गया बच्चों, टेन हो गया। तो आप देख रहे हो इसका आंसर क्या आ गया, माइनस का फाइव। तो आप देख सकते हो कि दोनों के आंसर क्या हुए, मैच हुए नहीं है। तो ये इस प्रकार की प्रॉपर्टी है कि सेम होने के बाद भी आंसर सेम अलाउड कर रही नहीं है, तो वही आपका आंसर है बच्चों। चलिए आगे देखेंगे बच्चों। देखिए बहुत इजी क्वेश्चन है आप लोगों के लिए और बहुत मज़ेदार भी है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करेंगे। देखिए लिखा हुआ है write down three rational number between eight upon five and seven upon three. Means eight upon five से लेकर सेवन अपॉन थ्री के बीच की आपको कोई भी थ्री नेचुरल नंबर या सॉरी थ्री नेचुरल नंबर लिखनी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बेटा, दोनों के जो डिनोमीटर्स हैं, देखिए जैसे लिखा एट अपॉन फाइव और लिखा है यहाँ पर सेवन अपॉन थ्री, तो दोनों के डिनोमीटर को सेम करने के लिए हम क्या करेंगे, फाइव को हम मल्टीप्लाई करेंगे बेटा थ्री से और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, जिससे दोनों के डिनोमीटर्स क्या हो जाएंगे आपके सेम। तो जिससे आप यहाँ मल्टीप्लाई करते हो वहाँ पर भी वही करना है, ठीक है। चलिए देखिए मैं आपको इसमें ही समझाऊँ। देखिए मैंने क्या किया, फाइव को थ्री से कर दिया तो क्या हो गया, ऊपर भी थ्री से करेंगे तो एट थ्री जा twenty four and five three जा फिफ्टीन। नीचे क्या किया बच्चों, उसको फाइव से कर दिया तो ऊपर भी फाइव से किया तो क्या सेवन फाइव जा thirty five and three five जा फिफ्टीन, जिससे आपके डिनोमीटर्स दोनों के कैसे हो गए बच्चों, देखो यहाँ पे ट्वेंटी फोर अपॉन में फिफ्टीन और आपका हो गया थर्टी फाइव अपॉन में फिफ्टीन। मीन्स आपका जो डिनोमीटर है वो सेम हो गया है। अब हमें क्या करना है कि इसके बाद की, मीन्स जैसे लिखा ना ट्वेंटी फोर अपॉन फिफ्टीन, तो इसके बाद की तो मैंने यहाँ पे लिख दिया twenty five upon fifteen comma twenty six upon fifteen comma twenty seven upon fifteen. तो इस प्रकार से हमारी ये नेचु रेशनल नंबर हमने राइट कर दी है। क्लियर हो गया बच्चों। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू भी हम देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर टू में आपको देखो क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, देखिए लिखा है write down two naturals sorry two rational number between two upon three minus का and minus one upon three. इससे भी आपको क्या करना है बच्चों, सॉल्व करना है। तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो बेटा डिनोमीटर सेम करेंगे। तो देखिए थ्री थ्री जब सेम ही है, बट हम लोग इसको अभी नहीं लिख सकते क्योंकि हमें यहाँ पे टू रेशनल नंबर निकालनी है। जब डिनोमीटर सेम है तो देखिए आप कहाँ से लिखोगे, तो इसको क्या करना पड़ेगा आपको, डिनोमीटर्स को सेम तो है ही लेकिन लार्ज बनाना है, मीन्स बड़ा बनाना है। तो देखिए थ्री को मैंने थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया बच्चों, तो नीचे नाइन हो गया, तो ऊपर भी थ्री से करेंगे तो आ गया आपका six minus six upon nine. और यहाँ पर भी हमने थ्री से थ्री से कभी को डिनोमीटर तो सेम ही रखना है, ऊपर भी तो आपका आ गया माइनस थ्री अपॉन नाइन। अब हमें माइनस थ्री अपॉन नाइन से लेके माइनस सिक्स अपॉन नाइन के बीच की कोई टू डिजिट लिखनी है। तो इजीली मैं लिख सकता हूँ बेटा minus four upon nine comma five upon nine. तो यहाँ पे लिखा है so race rational number between two upon three and one upon three, इसके बीच के ये हमारे रेशनल नंबर दिए गए हैं। चलिए बच्चों लास्ट आपका टॉपिक आ गया है और बहुत इंटरेस्टिंग सम है।
आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट्स भी रहेगा। चलिए स्टार्ट करेंगे। चलिए, जिसके अंदर क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि the ratio present age of Ramesh and Mahesh, Mahesh और रमेश के दोनों प्रेजेंट एज का रेशियो दिया है। आफ्टर फोर इयर्स मतलब चार साल के बाद their age will be three upon five, find their present age. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, उनके प्रेजेंट एज सपोज कर लेंगे। तो देखिए पहले जो दिए रमेश की वो उसको दिए फाइव, तो यहाँ पे मैंने सपोज कर लिया फाइव एक्स, और महेश की आपको दिए सेवन, तो यहाँ पे आपका आ गया सेवन एक्स। तो लिखा हुआ है suppose Ramesh present age five x and Mahesh present age seven x. उसके बाद यहाँ पे जो आपको दिया था रेशियो में दिया था बेटा, रेशियो मीन्स जो भी चीज़ होती है वो हमेशा आपको इस फॉर्म में, मीन्स अनुपात जिसको बोलते हैं, अपॉन के फॉर्म में होती है। क्लियर हुआ आपको? तो वही हमको यहाँ देखना है बेटा, अनुपात उसके फॉर्म में दिया होता आपको, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए मैंने यहाँ पे आपको राइट किया, देखो महेश लिखा और रमेश एंड महेश लिखा, रमेश था फाइव एक्स एंड महेश है आपका सेवन एक्स। क्लियर हुआ बेटा? आफ्टर फोर इयर्स मतलब चार साल के बाद, चार साल के बाद मतलब क्या होगा, अगर बाद बोलते हैं बेटा आफ्टर, देखिए आफ्टर वर्ड्स लिखा है तो प्लस करते हैं, क्या करते हैं प्लस। तो देखिए उनका रेशियो दिया थ्री अपॉन फोर, तो देखिए फाइव एक्स प्लस फोर हो गया and seven x plus four, और रेशियो आपका दिया थ्री अपॉन फोर। मैंने आपको कहा रेशियो अपॉन में आता है। क्लियर हुआ बच्चों यहाँ तक? उसके बाद आप देखोगे बच्चों आगे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो आपको इक्वेशन दी गई है इसको हम सॉल्व करके हम आपको बता रहे हैं। यहाँ पे देखिए लिखा है five x plus four upon में seven x plus four is equal to three upon four. तो आप क्या करोगे बेटा, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, मतलब फाइव को यहाँ पे जो फोर है ना उसको फाइव एक्स प्लस फोर से करेंगे, तो देखिए फोर को हम फाइव एक्स प्लस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे एंड थ्री को सेवन एक्स प्लस फोर से करेंगे, ठीक है। तो देखिए फोर को फाइव से किया तो ट्वेंटी एक्स, फोर को फोर से किया तो sixteen is equal to seven को थ्री एक्स से किया तो twenty one x and three को फोर से किया तो ट्वेल्व। अब देखिए बेटा यहाँ पे देखिए ट्वेंटी एक्स है, यहाँ पे देखिए ये प्लस का है तो इसे कन्वर्ट किया तो ये किसका हो गया, माइनस का हो गया देखिए, और ये प्लस का था, ये प्लस का तो इसको कन्वर्ट किया तो माइनस हो गया। तो यहाँ पे देखिए माइनस का एक्स आ गया, माइनस का फोर, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, देन एक्स की वैल्यू आपकी आ गई बच्चों फोर आ गई। तो रमेश की प्रेजेंट एज आपकी पता है आपको फाइव एक्स थी, तो फाइव एक्स की जगह पे हम पुट फोर पुट करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी ईयर्स। और महेश की जो प्रेजेंट है सेवन एक्स, सेवन एक्स की जगह फोर करेंगे तो इसका आपका आ गया ट्वेंटी एट ईयर्स। चलिए लास्ट क्वेश्चन है हमारे, पूरी एक्सरसाइज पूरी हो जाएगी, ठीक है, मीन्स आपका पेपर पूरा हो जाएगा बच्चों।
चलिए लास्ट क्वेश्चन आपको दिया था, the addition of successive multiply nine is eighty one, find the multiples. आपको थ्री सक्सेसिव नंबर देने थे बच्चों, वो भी मल्टीप्लाई किसके होने चाहिए, नाइन के। मीन्स तो देखिए सबसे पहले तो एक्स हम लोग सपोज करते हैं, उसके बाद एक्स प्लस नाइन और एक्स प्लस एटीन। क्यों किया बेटा, क्योंकि ये एट के मल्टीप्लाई होने चाहिए, ठीक है। मीन्स एट के टेबल में आता हो, सॉरी नाइन के टेबल से वही हमको करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने सपोज कर लिया थ्री सक्सेसिव नंबर नाइन के जो एक्स, एक्स प्लस नाइन और एक्स प्लस एटीन, और अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इन दोनों तीनों का जो एडिशन था बच्चों, ठीक है, क्या दिया था एडिशंस आपको कितना दिया था एटी वन। तो according to given data x देखिए, ठीक है, एक्स प्लस नाइन और x plus eighteen is equal to eighty one दिया था बच्चों। तो देखिए एक्स, एक्स और एक्स तो आपका कितना हो गया three x, nine plus eighteen तो आपका हो गया twenty seven is equal to eighty one बेटा। तो three x is equal to eighty one, ये ट्वेंटी सेवन आपका प्लस का था तो इसको कन्वर्ट किया बेटा तो हो गया माइनस का। तो three x is equal to fifty four, x की वैल्यू आपकी आ जाएगी फिफ्टी फोर अपॉन में थ्री, देन एक्स की वैल्यू आपकी आ गई बच्चों एटीन। अब हम यहाँ पे बेटा फाइंड करेंगे फर्स्ट सक्सेसिव नंबर आपका था एक्स, तो उसकी वैल्यू हो गई एटीन, सेकेंड जो था उसकी वैल्यू थी एक्स प्लस नाइन तो उसकी हो गई ट्वेंटी सेवन, और लास्ट आपकी जो दी थी, ठीक है, थर्ड सक्सेसिव नंबर्स उसका था एक्स प्लस एटीन, तो एक्स की जगह एटीन, एटीन तो आपका हो गया थर्टी सिक्स। तो इस प्रकार से बच्चों आप देख रहे हो कि आपका जो पेपर है वो क्या हो गया है, कंप्लीट हो चुका है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि इस प्रकार की वीडियो आप तक पहुंच सके। जय हिंद।